Rajasthan के मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा को जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने दिल्ली तलब किया तो क्या कुछ बातचीत हुई? कोटा से सांसद और पूर्व लोकसभा स्पीकर ओम बिरला के घर पर रात के समय Amit shah और जेपी नड्डा क्यों पहुंचे और लंबी बैठक में क्या कुछ डिस्कस हुआ? पूर्व नेता प्रतिपक्ष राजेंद्र राठौड़ की Amit shah से मुलाकात में आज क्या कुछ बातचीत हुई और क्या rajasthan के अंदर प्रदेश अध्यक्ष बदला जाने वाला है? ये तमाम चर्चाएं दिल्ली से लेकर rajasthan तक, rajasthan की राजनीति से जुड़ा हर व्यक्ति कर रहा है और हर व्यक्ति एक दूसरे से पूछ रहा है कि आखिर दिल्ली में हो क्या रहा है, क्योंकि rajasthan में इस बार bjp को लोकसभा चुनाव में करारी शिकस्त का सामना करना पड़ा है। शिकस्त इसलिए कह रहे हैं क्योंकि 25 की 25 सीटें 2014 और 19 में जीतने वाली bjp ने इस बार 11 सीटें गंवा दी, 8 पर कांग्रेस जीती, 3 पर उनके सहयोगी दल सीकर, नागौर और बांसवाड़ा डूंगरपुर में जीते। जो दिल्ली में चर्चाएं हैं वो ये हैं कि आने वाले समय में rajasthan में सत्ता से लेकर संगठन तक पूरा फेरबदल होने वाला है। हालांकि यह भी माना जा रहा है कि जब प्रधानमंत्री से मुख्यमंत्री की मुलाकात हुई तो इस हार पर मुख्यमंत्री ने अपनी रिपोर्ट दी कि हमारी 11 सीटों पर हार क्यों हुई और साथ-साथ पिछले 5-6 महीने में rajasthan सरकार ने क्या कुछ काम किया, जो प्री बजट बैठकें हो रही है उसमें क्या कुछ तैयारियां चल रही है और बजट में क्या कुछ वो rajasthan सरकार करने वाली है, तमाम मुद्दों पर चर्चा हुई। साथ में यह भी स्पष्ट बताया जा रहा है कि सरकार के स्तर पर फिलहाल कोई परिवर्तन होता हुआ नजर नहीं आ रहा है, संगठन के स्तर पर परिवर्तन हो सकता है। सीपी जोशी को प्रदेश अध्यक्ष पद से हटाया जा सकता है, क्योंकि आज की तारीख में rajasthan का राज्यपाल ब्राह्मण, rajasthan का मुख्यमंत्री ब्राह्मण, bjp प्रदेश अध्यक्ष ब्राह्मण, ब्यूरोक्रेसी का मुखिया ब्राह्मण, लिहाजा पार्टी के लिए थोड़ा सा सोशल इंजीनियरिंग के तौर पर यह फॉर्मूला ठीक नहीं लग रहा है। ऐसे में प्रदेश अध्यक्ष को बहुत कम समय के अंदर बदला जा सकता है, उसकी जगह नए प्रदेश अध्यक्ष को लेकर के चर्चाएं शुरू हो चुकी हैं। इन्हीं चर्चाओं के ही इर्द गिर्द Amit shah और जेपी नड्डा ओम बिरला के घर पहुंचे और लंबी चर्चाएं चली। राजेंद्र राठौड़ को दिल्ली बुलाया गया, Amit shah के साथ जो मुलाकात हुई है उसमें चर्चाएं हुई है और तमाम संगठन से जुड़े दूसरे लोगों से भी चर्चाएं हो रही है। और एक चर्चा यह भी है कि ओम बिरला को rajasthan bjp का प्रदेश अध्यक्ष बनाया जा सकता है। हालांकि ओम बिरला को लेकर के यह भी बातें चल रही है कि ओम बिरला राष्ट्रीय अध्यक्ष बनने की लॉबिंग कर रहे हैं। ओम बिरला चाहते हैं कि इस बार अगर लोकसभा का स्पीकर, चूंकि गठबंधन सरकार है और हो सकता है कि जो टीडीपी या जेडीयू के हिस्से अगर अध्यक्ष का पद जाता है तो फिर उनको राष्ट्रीय अध्यक्ष बनाया जाए, इसको लेकर के वो लॉबिंग कर रहे हैं। लेकिन हो सकता है, जो मेरी समझ कहती है वो ये कि पार्टी उनको अगर लोकसभा स्पीकर फिर से रिपीट नहीं करती है तो फिर प्रदेश अध्यक्ष बना सकते हैं, क्योंकि राष्ट्रीय अध्यक्ष के तौर पर पार्टी को इन दिनों एक ऐसे चेहरे की जरूरत है जो थोड़ा अग्रेसिव वक्ता भी हो, ताकि संगठन के अंदर अकेले दम पर जान फूंकने की ताकत रखता हो। ऐसे व्यक्ति की राष्ट्रीय अध्यक्ष के पद पर जरूरत है।
चर्चाएं सरकार में कैबिनेट फेरबदल को लेकर के भी हैं, लेकिन फिलहाल जो जानकारी निकल करके इन तमाम बैठकों के बाद में सामने आ रही है उसके हिसाब से सरकार के स्तर पर फिलहाल बजट सत्र खत्म होने तक किसी भी तरह का कोई बदलाव नहीं होगा। न मंत्रिमंडल को लेकर के होगा, न सरकार के मुखिया के तौर पर कोई बदलाव होना है। संगठन के स्तर पर होगा। अब संगठन के स्तर पर कब बदलाव होता है, क्योंकि राष्ट्रीय नेतृत्व अभी फिलहाल लोकसभा स्पीकर से लेकर तमाम मुद्दों में उलझा हुआ है। 26 तारीख को स्पीकर चुनाव है, उसके बाद राष्ट्रपति का अभिभाषण होना है। राष्ट्रपति के अभिभाषण के बाद लोकसभा और राज्यसभा दोनों में इस सत्र के दौरान कई अहम काम होने वाले हैं। बजट पेश होना है, बजट के साथ साथ जो चूंकि सरकार का ये पहला बजट सत्र है इस सरकार का, तो कई अहम चर्चाएं भी होनी है। लिहाजा हो सकता है कि प्रदेश अध्यक्ष को लेकर के फैसला भी बाद में हो, लेकिन ओम बिरला प्रदेश अध्यक्ष की रेस में है, राजेंद्र गहलोत प्रदेश अध्यक्ष की रेस में माना जा रहा है। और एक बात करीब करीब यह भी तय मानी जा रही है कि इस बार rajasthan bjp का जो प्रदेश अध्यक्ष बनेगा वो ओबीसी होगा, क्योंकि rajasthan में सीएम ब्राह्मण है, डिप्टी सीएम एक राजपूत है और एक दलित कोटे से है। लिहाजा पार्टी की कमान किसी ओबीसी चेहरे को देनी इसलिए भी जरूरी हो गई है क्योंकि इस बार कई सीटों पर bjp का जो मूल ओबीसी का वोटर है या जो जाट वोटर है वो खिसका है। लिहाजा कैलाश चौधरी के नाम की भी चर्चाएं हैं कि उनको पार्टी प्रदेश अध्यक्ष की जिम्मेदारी देकर के जाट वोटर को फिर से अपने साथ लेने की कोशिश कर सकती है। इसके अलावा राजेंद्र गहलोत का नाम चर्चाओं में चल रहा है और ऐसे ही तमाम दूसरे नाम भी फिलहाल चर्चाओं में प्रदेश अध्यक्ष की रेस को लेकर के चल रहे हैं। हालांकि इन बैठकों की कंक्रीट इंफॉर्मेशन निकलने में थोड़ा समय लगेगा, समय के साथ छन करके खबरें बाहर आएगी क्या कुछ बदलाव होता है और rajasthan में bjp की इस बार की हार और आने वाले समय में क्या मुख्यमंत्री या प्रदेश अध्यक्ष बदला जा सकता है, इसको लेकर आपकी क्या कुछ राय है कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। political panchayat पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिए। शुक्रिया।